Hello friends, welcome to only ias foundation. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की क्लास में हम एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात करने वाले हैं, एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं, जो कि आपका Electoral Politics, चुनावी राजनीति। वैसे तो Class 9 के जो सारे, अ, आपके चैप्टर्स हैं, सारे जो टॉपिक्स हैं, जो सब टॉपिक्स हैं, इसमें सब इंपॉर्टेंट है। Because of देखो democracy की बात की गई है, लास्ट हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन की बात की, किस तरीके से जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह डिज़ाइन हुआ। आज हम Electoral Politics की बात करने वाले हैं और एक डेमोक्रेटिक कंट्री में आखिर क्यों इलेक्शन की ज़रूरत होती है, इलेक्शन क्या है, बहुत सारे ऐसे हमारे सामने क्वेश्चन हैं जिसका आंसर हम इस चैप्टर में ढूँढने की कोशिश करेंगे। सबसे फर्स्ट देखो, आखिर हमें Electoral Politics में पढ़ना क्या क्या है, है ना। सो, सबसे फर्स्ट हम देखेंगे कि why do we need a election, है ना, क्यों आखिर हमें इलेक्शन की ज़रूरत क्यों होती है। सबसे पहली बात तो यही है कि अगर हमें किसी चीज़ का इम्पोर्टेंस जानना है कि या हम किसी एक टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो वाई को फाइंड करना बहुत ज़रूरी है, और यहाँ पर हम इसी वाई को फाइंड करेंगे इसकी नीड, इसकी सिग्निफिकेंस या इसकी इम्पोर्टेंस से, है ना। And what make an election democratic, है ना। हम आगे समझ, आ, समझते हैं इसमें कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री में इलेक्शन बहुत ज़रूरी है और वो जो elections हैं उसमें ऐसे क्या-क्या पैरामीटर्स होने चाहिए, क्या-क्या उसके सिस्टम, क्या-क्या उसमें सारे पॉइंट्स होने चाहिए कि लगे कि हाँ वह देश जो है वह डेमोक्रेटिक कंट्री है। Uh, is it good to have political competition? राजनीतिक प्रतिद्वंदिता क्या है, है ना। पॉलिटिकल कंपटीशन जो है वह क्या है और क्यों अच्छी है, ये देश में किसके लिए ज़्यादा अच्छी है, राजनेताओं के लिए ज़्यादा अच्छी है, पॉलिटिशियंस के लिए ज़्यादा सही है या फिर लोगों के लिए ज़्यादा सही है। What is our system of election, हमारा जो सिस्टम है, India का जो सिस्टम है इलेक्शन का, वह क्या है, उस पर बात करेंगे। Challenge to free and, uh, fair elections, है ना। सबसे लास्ट में इस पॉइंट को हम देखते हैं कि आखिर जो चैलेंजेस हैं वह क्या है फ्री एंड फेयर elections को कराने में। What make election in India democratic, है ना। तो सिस्टम को समझ के India में क्या सिस्टम है इलेक्शन का, और उसके बाद क्या ऐसे, अ, अ, प्रैक्टिसेस फॉलो की जाती हैं जिससे कि हम India का जो इलेक्शन है उसको हम लोकतांत्रिक कह सकते हैं, डेमोक्रेटिक कह सकते हैं, ठीक है। आज थोड़ा सा प्रॉपर आपको उतने नोट्स नहीं मिलेंगे जितने हमेशा बनवा देती हूँ, है ना। आज हम थोड़ा सा पीपीटी की सहायता से और वैसे पढ़ेंगे, लिखवाऊंगी बट थोड़ा सा कम। सबसे पहले ये देखो, why do we need a election. हमने लास्ट देखा कि democracy में जो रूलर्स हैं वह इलेक्टेड बाय द पीपल्स हैं, लेकिन इसके बाद भी वो जो रूलर्स हैं उन्हें कुछ भी करने की आज़ादी नहीं होती, मतलब वो एक कॉन्स्टिट्यूशन से बंधे हैं, ऐसा हमने चैप्टर 2 में समझा। चैप्टर 2 में हमने जाना कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह कुछ लिमिट्स, कुछ दायरे जो है वह तय कर देता है कि उन दायरों के भीतर रहकर ही जो गवर्नमेंट है वह काम करेगी, ठीक है। अब देखो, एक democracy में बहुत ज़रूरी है कि जो चुनाव है वह होते रहें। चुनाव है क्या? चुनाव एक ऐसी प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रोसेस है जिससे हम गवर्नमेंट के जो डिसीजंस लिए जा रहे हैं, गवर्नमेंट जो डिसीजंस ले रही है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो बेसिकली इलेक्शन क्या है? पार्टिसिपेट करने का एक तरीका है, है ना। हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को जो चुन रहे हैं उसके लिए प्रोसेस है इलेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे इलेक्शन, इलेक्शन आखिर है क्या, ठीक है। तो इलेक्शन है एक प्रोसेस कि जब हम बात करते हैं कि हमने इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ democracy को अपनाया है, अगर हमने इनडायरेक्ट democracy को अपनाया, इसका मतलब क्या है? इनडायरेक्ट democracy का मतलब क्या था? इनडायरेक्ट democracy का मतलब था कि जो लोग हैं, ठीक है, वो डायरेक्ट एमपी एमएलए नहीं बन रहे हैं। जो लोग हैं वह डायरेक्ट जाके अपने लिए फैसले नहीं ले रहे हैं, बल्कि वो क्या कर रहे हैं, अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को सेलेक्ट कर ले रहे हैं, रिप्रेजेंटेटिव को सेलेक्ट कर ले रहे हैं। अब इस रिप्रेजेंटेटिव को आप कैसे चुनोगे, उसके लिए जो प्रोसेस है वह क्या है? इस रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए जो प्रोसेस है वह है इलेक्शन के लिए जो प्रोसेस है वह क्या है? इलेक्शन है, ठीक है। तो हम अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में हमने प्रतिनिधित्व जो पद्धति है उसको अपनाया, जिसमें हम डायरेक्ट शासन ना करके हम किसी को वह पावर हैंडओवर एक तरीके से कर देते हैं कि वह हमारे लिए डिसीजन ले ले, है ना। तो उसको हम क्या कहेंगे? रिप्रेजेंटेटिव कहेंगे, प्रतिनिधि कहेंगे। अब ये प्रतिनिधि चाहे संसद में बैठे और चाहे विधानसभा में, तो ये प्रतिनिधि हमने चुन लिया, ये हमारे लिए डिसीजन मेकिंग और बाकी सारे जो काम है वह करेगा, ठीक है। सो हमने जाना कि इलेक्शन जो है, सबसे फर्स्ट देखो इसकी नीड क्यों है। इसकी नीड है बिकॉज ऑफ हम गवर्नमेंट सेलेक्ट कर सकें, सरकार को चुन सकें, हम सरकार को चुन सकें, गवर्नमेंट को सिलेक्ट कर सकें, democracy में जो डिसीजंस हैं वह डिसीजंस लिए जाए, निर्णय लिए जाए, इस डिसीजन के लिए बहुत ज़रूरी है इलेक्शन, है ना। सो इलेक्शन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे हम उन लोगों को सेलेक्ट करते हैं जो कि हमारे लिए लॉ मेकिंग का काम करेंगे, who will make law for them. ये इसके लिए हम अपनी गवर्नमेंट को जो है वह सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो मेजर डिसीजंस ले रही है, हमने उसको अथॉरिटी दे रखी है इलेक्शन के माध्यम से। तो यहाँ पर बेसिकली गवर्नमेंट जो लॉ मेकिंग का काम करेगी, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि democracy में जो इलेक्शन है वह हो जाए।
ठीक है, अब देखो नेसेसरली क्यों है? अगर हम बात करें कि जो इलेक्शन है वह नेसेसरली है because ज़रूरी क्यों है? ज़रूरी इसलिए है क्योंकि हम इनडायरेक्ट democracy को हमने अपनाया। ज़रूरी क्यों है? क्योंकि हमने इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ democracy को अपनाया और इनडायरेक्ट में जो लोग हैं वह सीधे शासन ना करके अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुन ले रहे हैं और इसलिए हमें आवश्यक है। तो पूरी जो शासन व्यवस्था है वह चलती रहे, देश के कामकाज जो है वह होते रहे, इसके लिए इलेक्शन जो है वह बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, अब हम देखेंगे कि इलेक्शन जो है वह डेमोक्रेटिक है। ठीक है, elections जो है वह डेमोक्रेटिक है। आखिर ऐसा क्या है जो कि elections को डेमोक्रेटिक बनाता है, तो इस पर भी कुछ पॉइंट्स हैं। डेमोक्रेटिक मतलब है ना, हिंदी क्या है इसका, लोकतंत्रात्मक। तो अगर आप ये कहें कि लोकतंत्रात्मक जो व्यवस्था है ये इलेक्शन में भी अपनाई जाए, इसके लिए क्या हो, क्या क्या जो प्रोसीजर है जो हम फॉलो करते हैं। ठीक है, सबसे फर्स्ट तो देखो ये है, everyone should be able to choose their own representative, है ना। पहली बात, सबसे पहली इसमें जो शर्त है कि सभी के पास ये अधिकार हो, एवरीवन, सभी के पास ये राइट्स हो कि वह अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज कर सके, कि वह अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज कर सके, इसको सिलेक्ट कर सके। ये राइट सभी के पास होना चाहिए। और हमने इसके लिए क्या किया है, universal adult franchise, universal adult franchise को हमने अपनाया हुआ है, है ना। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का हम पालन करते हैं, जिसमें एक निश्चित आयु प्राप्त करने के बाद जो एडल्ट सिटीजन है यानी 18 प्लस है, उन्हें राइट टू वोट होता है और वह बिना किसी कास्ट, जेंडर और इन सबसे परे होकर जो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन है कुछ आधारों पर नहीं किया जाएगा। ठीक है, सेकंड इसमें बात कही जाती है कि चलो एक बात हमने समझ ली कि सभी को जो है वह राइट होना चाहिए अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनने का। सेकंड हम इसमें देखेंगे कि आपके पास विकल्प होना चाहिए। सेकंड क्या है? सेकंड इस पे है parties and candidate should be free to contest election and should some, uh, some real choices to the vote. तो हम देखेंगे कि हमारे पास रियल चॉइसेस होने चाहिए। याद करो लास्ट हमने चाइना की बात की, चाइना में हमने क्या देखा था कि वहाँ पर एक ही पार्टी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, और किस तरीके से वह बाकी जो पार्टीज़ हैं उन्हें परमिशन लेनी पड़ती है और हमेशा जो सरकार है वह चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ही बना रही है। तो ऐसे में हमने देखा था कि आपके पास रियल एक तरीके से जो विकल्प है वह अवेलेबल ही नहीं है, रियल पॉलिटिकल चॉइस ही नहीं थी, तब हम उसको democracy कैसे कहेंगे। ठीक उसी तरीके से अगर आपके पास विकल्प नहीं है, अगर आपके पास एक से ज़्यादा कैंडिडेट्स नहीं है, तो हम उस चुनाव को डेमोक्रेटिक नहीं कहेंगे। और अगर ये चीज़, ये पॉइंट उपलब्ध है तो हम किसी भी इलेक्शन को डेमोक्रेटिक कह सकते हैं। ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मान लो एक इलेक्शन आज हो जाता है और एक, एक इलेक्शन अब पता ही नहीं है दस साल में हो जाए, पंद्रह साल में हो जाए, बीस साल में हो जाए, इस तरीके का सिस्टम है ना। तो यहाँ पर देखो इलेक्शन <clears throat> री, आपके डेमोक्रेटिक रहे इसके लिए तीसरी शर्त है रेगुलरली। अगर एक नियमित अंतराल पर elections नहीं होते हैं तब उसको डेमोक्रेटिक नहीं कहा जाएगा। तो यहाँ पर election must be held regularly, है ना। और यहाँ पर हम देखेंगे आफ्टर फ्यू इयर्स होना ही चाहिए नियमित अंतराल पर, जैसे कि हमने जो जनरल इलेक्शन है उसके लिए फाइव ईयर का टर्म्स हम लेकर चलते हैं, ठीक है। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा इसमें पॉइंट है, ऐसा ना हो कि लोगों ने चुना तो किसी और को है, इलेक्शन तो किया, इलेक्शन तो हुआ है लेकिन उसमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं था, इसलिए वह व्यक्ति चुना गया जिसे वास्तव में लोगों ने नहीं चुना था। तो यहाँ पर हम फोर देखेंगे कि लोग जिसे चाहे वास्तव में उसी का चुनाव हो, the candidate preferred by the people should get elected, है ना। तो जो कैंडिडेट है, कैंडिडेट जो है वह लोगों का ही चुना होना चाहिए, ठीक है। कैंडिडेट वही सेलेक्ट हो जो कि लोगों ने चुना हो, शुड गेट इलेक्टेड। ये चार शर्त ऐसी हैं जो कि किसी भी देश के इलेक्शन को डेमोक्रेटिक बनाने के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। और लास्ट है फ्री एंड फेयर मैनर, है ना। चुनाव जो है पांचवा इसमें क्या है कि जो चुनाव है वह कैसे होना चाहिए, फ्री एंड फेयर मैनर में, फ्री एंड फेयर मैनर, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए। तो ये पांच ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि ये बताते हैं कि किसी भी एक देश की जो चुनावी व्यवस्था है, जो उसका पूरा इलेक्टोरल जो प्रोसेस है वह कैसा है, डेमोक्रेटिक है। तो अगर अब देखो, अब हमें अगर ये देखना हो कि क्या India का प्रोसेस डेमोक्रेटिक है, क्या India ने जो इलेक्टोरल प्रोसेस अपनाया वह डेमोक्रेटिक है, तब हम इन्हीं पैरामीटर्स पर सेट करके देखते हैं, इन्हीं पैरामीटर्स पर हम सेट करके देखते हैं, ठीक है। चलिए, Election is necessary because citizen of the country can independently select the person who is going to take important decision and shape the future. तो भविष्य में हम देखेंगे कौन हमारे लिए डिसीजंस लेगा, इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम एक जो इलेक्शन है वह कंडक्ट कराएं, है ना। To maintain a peaceful environment in the country and by making implement good policies and laws. अगर हम चाहते हैं कि देश में एक सुरक्षित शांतिपूर्ण जो वातावरण है वह बना रहे, शासन व्यवस्था ठीक ठाक तरीके से चलती रहे, तब उसके लिए भी बहुत ज़रूरी होता है कि elections जो है वह होते रहे। और it guarantee that no government is elected for an in, uh, in, uh, uh, indefinite period of the time. तो यहाँ पर इलेक्शन अगर हम देखते हैं कि एक फिक्स जो टर्म बना दिया गया है, फॉर एग्जांपल India में फाइव ईयर है गवर्नमेंट का साल, गवर्नमेंट का जो टर्म है, तो ऐसे में हम देखते हैं कि अगर नियमित अंतराल नहीं है तब ऐसे में एक गवर्नमेंट को चुना जाएगा और पता चलता है कि वो कितने भी समय के लिए है, तब ये इलेक्शन बहुत ज़रूरी हो जाते हैं, ठीक है। चलिए।
तो नेक्स्ट हम देखेंगे, खैर सार, आ, बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो सब किसी ना किसी से रिलेट है, तो अभी हम क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन देख सकते हैं। What are the characteristics of democratic elections? अगर हम ये देखें एक लोकतांत्रिक देश में चुनाव की क्या विशेषताएं हैं। Everyone should have right to vote, everyone should have right to vote and every, uh, vote must have an equal value. Last हमने देखा था कि one person one vote one value, one person one vote one value, है ना, ये होना चाहिए। इससे ये पता चलता है कि सभी जो सिटीजन्स हैं उनके पास इक्वल वोटिंग राइट्स है। So everyone should have the right to vote, सभी को अधिकार होना चाहिए और उनका इक्वल वोट हो। Definitely candidates should free to contest the election, उम्मीदवार चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र होने चाहिए। Election should be held regularly, है ना, नियमित अंतराल पर चुनाव होने चाहिए, अभी हमने देखा। And the candidate preferred by the party should get elected. क्या बताया मैंने आपको? फाइव और लास्ट जो हमने विशेषता देखी थी डेमोक्रेटिक होने की किसी भी इलेक्शन को, उसमें हमने जाना था कि वह कैंडिडेट चुना जाना चाहिए जो कि प्रेफर्ड बाय द पीपल हो, ना कि प्रेफर्ड बाय द पार्टी हो। ठीक है, तो इसमें क्या पूछा गया आपसे? करेक्ट आंसर इज क्लियर हुआ। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, सेकंड देखते हैं। Second point, it is good to have political competition, राजनीतिक प्रतिद्वंदिता, है ना। सो देखो, कुछ लोगों के द्वारा ये कहा जाता है कि जो इलेक्शन है वह कुछ नहीं है, केवल एक पॉलिटिकल कंपटीशन है। दो पार्टियाँ रहती हैं वह आपस में लड़ती रहती हैं, फिर दो से ज़्यादा पार्टीज रहती हैं वह आपस में पॉलिटिकल जो पार्टीज है वह लड़ती रहती है। ठीक है, तो इसमें देखो आखिर ये पॉलिटिकल कंपटीशन जो है वह गुड कैसे है। एक तो इसमें ये बात हो सकती है कि जो व्यक्ति केवल सत्ता के लालच पे आ रहा है कि नहीं मुझे पावर मिलना है, मुझे पावर चाहिए किसी भी तरीके से, और पॉलिटिकल आपको पता है कि आईएएस आईपीएस से ज़्यादा पावर होता है पॉलिटिकल लीडर्स का, भले वह उनका एजुकेशन है फिर बाकी सारी चीज़ें कुछ भी हो, तो वो कोई मैटर नहीं करता। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो पॉलिटिकल कंपटीशन है वह वह सब सबके लिए गुड है, वह पॉलिटिकल, अ, लीडर्स के लिए भी एक तरीके से गुड है। पहले पॉजिटिव एस्पेक्ट्स देखते हैं ना, नेगेटिव तो है ही है।
तो हम देखते हैं कि पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन्स की अगर हम बात करें तो ये पॉलिटिशियंस के लिए कैसे अच्छा है। अगर वो चाहते हैं कि वो नेक्स्ट टाइम आगे इन फ्यूचर फिर से री इलेक्ट हो, लोग उनको फिर से सेलेक्ट करें, लोग उनको फिर से वोट करें, तब आपको ऐसे मुद्दों को उठाना होगा, ऐसे इश्यूज को उठा के सॉल्व करना होगा जो ज़्यादातर लोग चाह रहे हैं, है ना। तो यही तो एक democracy की खूबसूरती है कि लोग जो चाह रहे हैं वो राजनेता को करना पड़ता है। सो यहाँ पर हम देखेंगे कि आपको बेसिकली अगर चाहते हैं कि आप नेक्स्ट टाइम भी जो है वह सत्ता में आए, तब आपको पॉलिटिकल कंपटीशन में क्या करना होगा। सभी लोग राजनीतिक प्रतिद्वंदिता के चलते आप देखोगे कि ऐसे मुद्दों को उठाते हैं। अब जैसे तीन तलाक का मुद्दा है, ज़्यादातर सरकारें क्यों नहीं उठाती कि क्योंकि इससे मुस्लिम जो पर्सनल लॉ है वह हो जाएंगे, वह प्रभावित होंगे, और मुस्लिम पर्सनल लॉ के अगेंस्ट अगर मान लीजिए ट्रिपल तलाक चला गया, अब तो हालांकि आपको पता है कि ये एक पनिशेबल ऑफेंस बन चुका है, तीन साल की सज़ा हो जाती है, है ना, जो आप केसेस देखते हैं सुप्रीम कोर्ट में जो दायर किए गए थे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो पॉलिटिकल कंपटीशन है उसके चलते लोग क्या करते हैं, इस तरह के मुद्दों से दूर रहते हैं, लेकिन जो इन मुद्दों को उठाता है जनता उसे पसंद भी करती है, है ना। So political competition is good. If there are no competition among several candidate that the election become pointless. अगर मान लो लोगों के बीच प्रश्न, हम ये घोषणा करते हैं हम आएंगे तो हम इस तरीके का काम करेंगे, हम इस तरीके के काम करेंगे, हम ये योजनाएं लेके आएंगे, हम रोजगार देंगे, तो ये, ये सारी चीज़ें क्या है कि लोग अपने अपने एक तरीके से वायदे कर रहे हैं। तो वही तो राजनीति, जब पॉलिटिकल, अ, जो पार्टीज हैं वे आपस में कंपटीशन कर रही है, वही तो हुआ political competition. So political leader get motivate with a desire to something at their political country and it provide incentive of the political leader and their parties. ठीक है, अब अगर आप सोचते हैं कि इस तरह के इश्यूज आपने उठा दिए, लोग आपको पसंद कर रहे हैं, नेक्स्ट टाइम वो आपको वोट करेंगे। और दूसरी बात है, अगर आप ये सोचोगे कि, अ, कि आपको केवल और केवल जो है वह पावर चाहिए इसलिए आपको पॉलिटिशियन बनना है, तो ये गलत बात है। आपको कहीं ना कहीं लोगों की जो सेवाएं हैं वह करनी होंगी, लोगों को सर्विसेज देनी होगी, उनके वेलफेयर के लिए काम करना हो, तभी जाके आपको वो फिर से री-इलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो ना चाहते हुए भी आप आए तो सिर्फ पावर के लिए थे, बट ना चाहते हुए भी आपको सर्विसेज वेलफेयर का जो काम है वह करना पड़ रहा है। तो ये हो गया पॉलिटिकल कंपटीशन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, What is our system of election? What is our system of election, है ना। आखिर India की अगर हम बात करें तो हमने किस तरीके का जो सिस्टम है वह अपनाया हुआ है। तो सिस्टम के पहले तो ये समझ लो what is our system.
What is our system? आखिर India ने किस तरीके का जो सिस्टम है वह अपनाया हुआ है, सिस्टम ऑफ इलेक्शन, है ना। सो, सबसे फर्स्ट तो देखो हम उसके चरण और उसके, अ, प्रोसेस को समझें ऑफ इलेक्शन। उसके पहले दो तीन बातें समझ लो। सबसे पहले तो देखो हमने एक रेगुलरली जो है वह हमारे यहाँ चुनाव होते हैं। सबसे पहली बात क्या है, रेगुलरली बेस पर जो elections है वह कराए जाते हैं। और स्पेशली अगर हम जनरल इलेक्शन की बात करें, फर्स्ट जनरल इलेक्शन कब हुआ था, 51, है ना। सो यहाँ पर जनरल elections जो हैं, ठीक है, ये आप देखेंगे कि 5 ईयर में होते हैं। अभी 2024 में होने हैं ना, 2024 में। तभी आप देखेंगे कि सरकार के द्वारा इतना ज़्यादा जो यूसीसी का मुद्दा है वह उठाया जा रहा है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि, अ, election are held in India in Lok Sabha and Vidhan Sabha. Vidhan Sabha and Lok Sabha की जब हम बात करेंगे, विधानसभा एंड लोकसभा, इसे ही जनरल इलेक्शन कहा जा रहा है। लोकसभा एंड विधानसभा, लोकसभा एंड विधानसभा, ठीक है, इनके जो elections है वह एवरी 5 ईयर पर जो है वह कराए जाते हैं रेगुलरली। और हम देखते हैं कि इनका जो टर्म है 5 साल है। तो जो इलेक्टेड, अ, हम रिप्रेजेंटेटिव जिनको इलेक्टेड करते हैं वो 5 साल काम करते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कि elections जो हैं वो समटाइम्स ज़रूरी तो नहीं है कि अगर हमने एक बार जो इलेक्शन है हो गया तो अब हर वो जो व्यक्ति है वह अमर हो गया। हो सकता है बीच में किसी व्यक्ति की डेथ हो जाए या किसी कारण से वह इस्तीफा दे दे, मे बी इट्स पॉसिबल ना। तब क्या होगा, तब हम देखेंगे कि ये जनरल इलेक्शन, इसको आम चुनाव कहा जा रहा है, आम चुनाव, ठीक है, आम चुनाव कहा जाता है जनरल इलेक्शन को। इसके बाद हम कहेंगे कि बाई इलेक्शन कराए जाते हैं, ठीक है, बाई इलेक्शन कराए जाते हैं। दूसरा तरीका क्या होगा, बाई इलेक्शन, जिसको कि उपचुनाव कहा जाता है। अब उपचुनाव क्या है, मान लीजिए कोई एक जो सीट है वह, अ, वैकेंट हो गई because of death, because of resignation या फिर अदर इश्यूज। अगर किसी कारणों से मान लीजिए किसी एक, अ, जो भी एमपी एमएलए था उसकी डेथ हो गई, तो जहाँ पे जनरल इलेक्शन जो है पूरे देश में कराए जा रहे थे लोकसभा के संदर्भ में, अगर विधानसभा है तो स्टेट में कराए जा रहे थे, वही जो बाई इलेक्शन या उपचुनाव है, ठीक है, बाई इलेक्शन या जो उपचुनाव है वह क्या हो रहे हैं, केवल एक साल एक एरिया के लिए भी हो सकते हैं, ठीक है, ओनली फॉर वन एरिया, किसी एक भाग, या फिर आप देखेंगे 2 सीट के चुनाव है, 3 सीट के चुनाव है, तब इस तरीके से जो री इलेक्शन है वह कराए जाते हैं, ठीक है। So this is called by election and ये आपका हुआ जनरल इलेक्शन, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने इस सिस्टम को अपनाया। अब आगे देखो, इस सिस्टम के साथ साथ हमें छह जो प्रोसेसर है वह जुड़े हुए हैं। तो देखो सबसे पहले इसमें क्या होगा, सबसे पहले आखिर हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये निर्धारित करेंगे जो इलेक्शंस है, जनरली सोचो कि पूरे देश में आपको इलेक्शन कराने हैं। अब सबसे पहला जो प्रोसेस है वह आपका क्या होगा कि इलेक्शंस कैसे कराओगे, इसके लिए आप देश को कुछ भागों में बांटोगे, ठीक है, और यही काम जो है वह निर्वाचन क्षेत्र किया करते हैं। तो इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, निर्वाचन क्षेत्र, सबसे पहला क्या होगा, निर्वाचन क्षेत्र। अब ये निर्वाचन क्षेत्र क्या होंगे, कहाँ से चुनाव लड़ा जाएगा, कौन खड़ा होगा, ठीक है, कैसे सिलेक्ट किया जाएगा, इसके लिए सबसे पहले जो पूरा देश था हमने क्या किया, उसको कुछ कुछ भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मेन जो ऑब्जेक्टिव था वह क्या था, सो इलेक्शन के पर्पस से हमने देश को कई भागों में बांटा और उस एक क्षेत्र को हमने कॉन्स्टिट्यूएंसी इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज कहा, निर्वाचन क्षेत्र कहा, चुनावी क्षेत्र कहा। सामान्य भाषा में आप इसे सीट के नाम से भी जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल लोकसभा के लिए कितने निर्वाचन क्षेत्र है, 543, और हम इसे 543 सीट भी कह देते हैं। तो निर्वाचन क्षेत्र, ठीक है, समझ गए इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। अभी क्वेश्चन बताऊंगी तब आगे और समझाऊंगी। अब आगे क्या हुआ, देखो निर्वाचन क्षेत्र तो हमने बना लिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर निर्वाचन क्षेत्र के बाद क्या हुआ कि अब हमें ज़रूरत थी कि कुछ लोग ऐसे थे, अब हमें ज़रूरत थी कुछ लोग ऐसे थे जो कि थोड़े से कमज़ोर वर्ग के थे, मतलब वो सेम लेवल पर आकर फाइट नहीं कर सकते थे। S C S T groups था या वुमेन्स की बात करें तो ये कुछ कम्युनिटी ऐसी थी जिसके पास उतने रिसोर्सेज, उतना पैसा नहीं था। तब हमने उसके लिए क्या किया, रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज। इसका मतलब है इसमें से, ठीक है, कुछ जो इसमें पार्ट था मान लीजिए, तो ये हमने रिजर्व कर दिया, ठीक है, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र हमने ये रिजर्व कर दिया ताकि इस तरह के जो ग्रुप्स हैं, इस तरह की जो कम्युनिटीज़ हैं हमारे देश में, जो कि जिनके पास ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं है, वो भी पार्टिसिपेट कर सके बाकी लोगों के सेम लेवल पर आकर। और एक democracy में चूंकि सभी को अधिकार होता है चुनाव लड़ने का, वोट देने का, और ये अधिकार सुरक्षित रहे, उनकी आवाज़ को ना दबाया जाए, इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो थी, इलेक्टोरल जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी, उसको हमने रिजर्व कर दिया for S C S T, minorities and womens, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, इसके बाद हमने ये सब तो कर लिया, अब हम ये देखेंगे इसमें नेक्स्ट कि आखिर चलो क्षेत्र निर्धारित हो गए, आपने एरियाज जो है वह देख लिए। एरियाज तय करने के बाद अगला काम ये है कि अब वोट कौन करेगा, नेक्स्ट वोट कौन करेगा, तब इसका काम आता है कि आपने वोटर लिस्ट बनाई।
मतदाता सूची, वोटर लिस्ट आपने बनाई, ठीक है। मतदाता सूची क्या होता है कि सारे मतदाताओं का नाम होता है और हमारे यहाँ वोटिंग की जो आयु है वह कितनी है, 18 प्लस है, है ना। सो 18 साल का जो व्यक्ति है उसके पास राइट टू वोट है। आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि राइट टू वोट आपका कौन सा वोट होगा, राइट टू वोट आपका कौन सा वोट, वोट होगा। क्या ये लीगल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है? हालांकि 2018 में यूपीएससी ने ये क्वेश्चन जब पूछा था तो यूपीएससी ने इसका आंसर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट माना था। तो हम देखेंगे कि राइट टू वोट है और बिना जेंडर बायस्ड होकर या बिना ऐसा नहीं है कि कोई किसी कास्ट का है, किसी धर्म का है, तो उस पर किसी भी तरह का जो अयोग्यता है वह आरोपित कर दी जाएगी। सो बेसिकली वोटर लिस्ट जो है, याद रखना कि हर एक तरीके से वन ईयर पर कुछ कुछ इसमें संशोधन किए जा सकते हैं, अमेंड किए जा सकते हैं, देखा जा सकता है कौन चला गया है, कौन व्यक्ति वहां पर, कोई माइग्रेट अगर कर गया तो उसका नाम काटना वगैरह। और एवरी फाइव ईयर पर, पाँच साल पर इसको पूरी तरीके से फिर से रिन्यू किया जाता है, तैयार किया जाता है, ठीक है। तो फाइव ईयर का जो टर्म है, ऐसा टर्म है जिसमें पूरे तरीके से आपने वोटर लिस्ट जो है वह फिर से अपडेटेड कर ली। अब नेक्स्ट देखो, जब ये तय हो गया कि क्षेत्र कौन से होंगे, क्षेत्र में हमने एक तरीके से सभी लोगों का रिप्रेजेंटेशन रहे उसके लिए हमने रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज की भी बात कर ली। अब फिर जब हमने वोटर लिस्ट की बात कर ली, अब हम ये देखेंगे कि चलो वोटर लिस्ट तो बन गई, लेकिन अब वोट हम किसके लिए देंगे, है ना। मतलब अब अब आ गया नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट्स, ठीक है। अब आ गया कि जो उम्मीदवार हैं, जो उम्मीदवार है वोट किसके लिए देंगे, तो अब यहाँ पर उम्मीदवारों का नामांकन, उम्मीदवार जो चुनाव लड़ेंगे तो यहाँ पर उम्मीदवारों का जो नामांकन है ये अगला प्रोसेस होगा, ये अगला प्रक्रिया होगा। तो यहाँ पर ऐसे लोग जिनको उम्मीदवार बनना है वो जाकर अपना जो फॉर्म है वह सबमिट करेंगे, नामांकन कराएंगे। आप बार-बार सुनते होंगे न्यूज़पेपर में कि आज नामांकन की आखिरी तारीख है या दूसरे चरण की आखिरी तारीख है, है ना। तो इस तरह की जो बातें हैं, नॉमिनेशन के लिए आपको जो फॉर्म फिलअप करना होता है उसमें कुछ ऐसी मैंडेटरी इंफॉर्मेशंस होती है जो आपको कंपलसरी जो है वह भरना होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके संपत्ति का क्या ब्यौरा है, है ना, आपके पास कितनी जो है वह वेल्थ है, कितना आपके पास संपत्ति है, वो सारी चीज़ें आपको बतानी होती हैं। अपने फैमिली मेम्बर्स की जानकारी देनी होती है। कई बार आप देखेंगे कि अगर किसी ने अपनी फैमिली मेम्बर्स की जानकारी या ये सारी चीज़ें गलत दी है, कोई एक कॉलम गलत भरा है, तब जाके उसके खिलाफ हो सकता है कि कोई जो उसका कॉम्पिटिटर हो वह रिट दायर कर दे कि इन्होंने गलत सूचना देकर चुनाव जीता है, है ना। सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट उसको खारिज कर दे। ऐसा इंदिरा जी के केस में एक बार हुआ था कि जो उनके आगे हम पढ़ेंगे, जो उनके प्रति, अ, साथ में कंपटीशन कर रहे थे, उन्होंने याचिका लगा दी थी कि इन्होंने दो से तीन तीन जगह से जो चुनाव है वह लड़ा है है ना, इसको लेकर। तो वहाँ पर हम देखेंगे किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस पहुँचा था तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि जब आपने गलत तरीके से ही आप सिलेक्ट हुई है तो आप पीएम नहीं रह सकती, पीएम पद से हटने का जो है वह सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था। तो ये इस तरीके से नॉमिनेशन में कुछ जानकारियां दी होती है। जब हम राजनीति में सुधार की बात करते हैं या फिर इलेक्शन रिफॉर्म्स की बात करते हैं, तब कुछ कमेटियां इस बात को कहती हैं कि इवन नॉमिनेशन कराने के लिए जो कैंडिडेट है उसके लिए मिनिमम कुछ तो क्वालिफाई जो एजुकेशन है वह तय की जाए, या फिर बाकी भी सारी चीज़ें वो इलेक्शन रिफॉर्म में आप पढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो इसके बाद क्या होगा, जब उम्मीदवारों, अब उम्मीदवार आपके घर घर आएंगे हाथ पैर जोड़ के और वो इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे, अभियान चलाएंगे। अब अभियान में वो रैली निकालें, अभियान में वह जनसमूह और बाकी सब। अभियान में बेसिकली करेंगे क्या, ये अभियान कौन करेगा, जनता करेगी या फिर पॉलिटिकल ये जो कैंडिडेट्स हैं वो करेंगे, है ना। तो ये जो कैंडिडेट्स हैं जिन्हें वोट चाहिए, ये दरवाजे दरवाजे जाएंगे कि ठीक है आप हमें वोट दीजिए। तो यहाँ पर ये इलेक्शन कैंपेन करते हैं और इलेक्शन कैंपेन को लेकर इलेक्शन कमीशन जो है उसके कुछ रूल्स हैं कि अगर आप लोकसभा के लिए चुनाव लड़ रहे हैं तब आप इतने लाख रुपए ही केवल एक सीट पर खर्च कर सकते हैं, या फिर बाय इलेक्शन है तो उसमें इतना खर्च ही हो सकता है। मतलब आपके लिए इलेक्शन जो कैंपेन है इसमें भी रिफॉर्म, इसमें भी ज़्यादा पैसा ना चले, ऐसा ना हो कि लोग कंबल और पैसा और खाना बांटकर जो वोट है वह अपने पक्ष में ले ले। तो हम देखेंगे इलेक्शन कैंपेन, और इलेक्शन कैंपेन का में लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, किसी ने कहा कि लोकतंत्र बचाओ, किसी ने कहा सत्ता बचाओ, है ना, किसी ने कहा कि स्वाभिमान बचाओ, मतलब किसी ने जय जवान जय किसान। खैर ये तो नारा गलत हो गया, यहाँ नहीं बताना था इसको। तो हम देखेंगे कि इस तरह के जो कैंपेन है वह किए जाते हैं और इसमें ये बताया जाता है कि ये जो पर्टिकुलर political party है ये इस तरह की नीतियां लेकर आएगी। जैसे कि 2000 हम देखेंगे शायद 19 में, है ना, 19 के आसपास जो बीजेपी का जो मेन एजेंडा था उसमें ही शामिल था कि हम यूसीसी को लागू करेंगे, यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, है ना। वीडियो अवेलेबल है हिंदी में, आप देख लीजिएगा। अब देखो इसके बाद क्या होगा, अभियान हो गया, आपको पता है आचार संहिता लग जाती है जब, तो कुछ समय के लिए अभियान बंद हो जाएगा और फिर सीधी वोटिंग होती है। आ, तो हम देखेंगे कि polling and counting of vote, है ना। पोलिंग मतलब ऐसे मतदान केंद्र बनाए जाते हैं जहां पर जो मतदान केंद्र, ठीक है, और ये मतदान केंद्र ऐसे नहीं है कि कहीं पर अलग से बने हुए हैं, बल्कि जो स्कूल, कॉलेजेस, आसपास जो अस्पताल और इस तरह के जो सार्वजनिक भवन होते हैं उन सभी बिल्डिंग्स को टेम्परेरी रूप से पोलिंग बूथ में कन्वर्ट किया जाता है और यहाँ पर जो वोटर्स हैं, जो मतदाता है, जाकर वोट देते हैं, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कि जो हो सकता है कई चरण में मतदान कराया जाए, कई चरण में जो चुनाव है कई स्टेप में हो, और उसके बाद क्या होगा, फिर एक डेट होगी काउंटिंग की और यहाँ पर जो वोट है उसको काउंट किया जाएगा, ठीक है, जो जितने वोट दिए गए हैं गणना की जाएगी और उसके बाद जो इलेक्शन है उसके रिजल्ट नतीजे जारी कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा एक जो सिस्टम है वह India में चलता है। शुरू हुआ कहाँ से? निर्वाचन क्षेत्र से। अब तो आप पूरा सिस्टम तो समझ ही चुके, कुछ क्वेश्चन से समझ लेते हैं, कुछ क्वेश्चन से समझते हैं। ठीक है, Which of the following sentence regarding the electoral constituencies is incorrect? Incorrect statement पूछा गया है। The size and shape of electoral constituencies is mentioned in the Indian Constitution. देखो, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज या निर्वाचन क्षेत्र का जो साइज है, जो शेप है, वह दिया गया है संविधान में। क्या है ऐसा? नेक्स्ट हम देखेंगे, for Lok Sabha elections the country is divided into 545 constituencies. मैंने आपको अभी क्या बताया कि लोकसभा के जो सामान्य भाषा में हम निर्वाचन क्षेत्र या कॉन्स्टिट्यूएंसीज को सीट बोल देते हैं आम भाषा में, तो ये कितनी है? 543 है। सो 545। Each village is divided into several ward that are like constituencies. अगर हम गांव की बात करें तो चाहे गांव हो शहर हो, उसको बेसिकली क्या किया जाता है, जब वहाँ के लोकल एरिया के चुनाव होते हैं तो उसे भी कई वार्ड पे बांट दिया जाता है। ये बात बिल्कुल सही है। फर्स्ट भी इसमें रॉन्ग है। देखो इसमें रॉन्ग ये है, पहले इसका सही आंसर देख लेते हैं। सिलेक्ट द इनकरेक्ट पूछा है ना, सो 2, 1 एंड 2, 1 एंड 2 इनकरेक्ट है। अब आ जाओ, अब ये फर्स्ट रॉन्ग क्यों है? याद रखना कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 82 है जो कि परिसीमन आयोग की बात करता है, डेलिमिटेशन कमीशन। अब देखो ये डेलिमिटेशन कमीशन क्या करता है, जनगणना या सेंसस, सेंसस के बाद क्या करेगा, किसी एक जगह की जो जनसंख्या है उसको बेसिकली जनसंख्या के अकॉर्डिंगली क्षेत्रों को बांटने का जो काम है वह पली-, परिसीमन आयोग का है, डेलिमिटेशन कमीशन का है, और इसको अपॉइंट करने का काम किसका है, प्रेसिडेंट ऑफ India का। ठीक है, अगर हम प्रेसिडेंट ऑफ India की बात करेंगे तो ये डेलिमिटेशन जो कमीशन है इसका गठन करेंगे। साथ ही देखो कि आर्टिकल 82 केवल इतना ही जानकारी देता है, ऐसा नहीं है कि हर साल गठित होगा। अब तक 4 बार और शायद 5वीं बार भी चल रहा है। आप देख लीजिएगा कि हम देखेंगे 2010 के पहले की बात करें तो लगभग 4 बार के आसपास जो डेलिमिटेशन कमीशन है उसका गठन किया जा चुका है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि निर्वाचन क्षेत्रों में जो जनसंख्या है वह लगभग बराबर रहे, ऐसा ना हो कि कहीं 20 लाख की जनसंख्या हो, कहीं केवल 1 लाख की जनसंख्या है। तो जनसंख्या का बेसिकली जो एक पॉपुलेशन अगर हम नंबर की बात करें वह बराबर हो, वह अनुपात हो क्षेत्र के अनुपात में, ये काम डेलिमिटेशन कमीशन का है कि वह देश को फिर से बांटेगा कुछ भागों में, जिसे कि इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है वह कहा जाएगा। ठीक है, क्लियर है।
और यही कमीशन का काम होगा कि एस सी एस टी के लिए पॉपुलेशन के रिलेटिवली अनुपात में अगर हम देखें तो किस सीट को रिजर्व घोषित किया जाना है। और ये आपको पता ही कि 543 सीट है, 543 सीट है लोकसभा की, ना कि 545, ठीक है। तो ये डेलिमिटेशन हो गया, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। Next question, consider the following statement with respect to by election. उपचुनाव की बात हुई है, पढ़ा दिया ना उपचुनाव क्या है। Election is held only for one constituency to fill the vacancy caused by death. अगर मान लीजिए मृत्यु के कारण कोई रिक्ति भरनी है, कोई एक सीट खाली हो गई है, तो उसके लिए हो सकता है केवल एक निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव हो, ठीक है। सेकंड कहता है election is held only for one constituency to fill the vacancy cause by resignation. अगर मान लीजिए बाय डेथ या बाय रेजिग्नेशन है ना, दोनों ही कारण हो सकते हैं। यही हमने देखा था ना कि बाय इलेक्शन का मतलब क्या हुआ कि अगर हमने लोकसभा और विधानसभा के जो चुनाव है, जनरल इलेक्शंस जो है वह हो गए, उसके बाद इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो जो व्यक्ति सीट पर आया था, मंत्री बना था, मिनिस्टर, एमपी, एमएलए था, वो वहाँ से हटेगा नहीं। तो रेजिग्नेशन या डेथ के कारण अगर वो वहाँ से हट जाता है तब क्या होगा, उस एक सीट के लिए या दो सीट के लिए, ऐसा नहीं है कि एक ही क्षेत्र हो, एक से ज़्यादा भी कभी-कभी क्षेत्र एक साथ खाली हो जाते हैं, फिर थोड़ा सा वेट किया जाता है कि चलो दोनों के चुनाव एक साथ करा लिए जाएंगे। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि उसके लिए उपचुनाव होगा, इसको जनरल इलेक्शन नहीं कहा जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, some constituencies are reserve for people who belong to S C S T and the Anglo Indian community. ठीक है, यहाँ पर रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी, रिजर्व क्या था मैंने पहले आपको बताया कि अगर देश को आपने चुनाव के उद्देश्य से कुछ भागों में बांटा तो आपने मान लीजिए ये दो या तीन इसमें से क्या कर दिए, रिजर्व कर दिए, और यहाँ पर देखा कि जो एस सी एस टी की पॉपुलेशन है वह ज़्यादा है और इसलिए यहाँ पर इनका ही प्रतिनिधि चुना जाना चाहिए। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र। So some constituencies S C S T के लिए है। मैंने अब तक एंग्लो इंडियन का नाम लिया क्या? एंग्लो इंडियन कम्युनिटी यानी ऐसी कम्युनिटी जिनके माता पिता में से एक जो है वह ब्रिटिशर्स था, तो यहाँ पर यूरोपीय व्यक्ति था, तो यहाँ पर हम कहेंगे कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी ये आज भी सदस्य हैं भारत में। तो यहाँ पर क्या एंग्लो इंडियन के लिए पूरा एक क्षेत्र, 2011 का सेंसस कहता है कि लगभग इनका जो नंबर अगर हम कहें तो 250-300 के आसपास है, लगभग 300 के आसपास है इस कम्युनिटी के मेंबर्स। अब ऐसे में हम कैसे एक सौ चालीस, वन फोर्टी सी आर लोगों के देश में 300 लोगों के लिए सीट रिजर्व कर दें या फिर पूरा एक क्षेत्र रिजर्व कर दें, अनजस्ट है ये तो। तब ऐसे में क्या है, एंग्लो इंडियन इसमें शामिल नहीं है। और आपको पता होगा कि लोकसभा में और राज्यसभा में, लोकसभा में और राज्यसभा में जो हमारे प्रेसिडेंट हैं <clears throat> वो कुछ मेंबर्स को नॉमिनेट करते हैं। लोकसभा में ऐसे सदस्यों की संख्या दो है और ये जो दो मेंबर्स थे वो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के थे, लेकिन वन ज़ीरो फोर्थ जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट होता है और उसके द्वारा ये एंग्लो इंडियन को का जो प्रावधान है इसको रिमूव कर दिया गया। ठीक है, ये जो एंग्लो इंडियन का प्रावधान था इसको क्या किया, रिमूव कर दिया गया। तो ये जो नॉमिनेशन से भरी जाती थी एंग्लो इंडियन दो सीट। अब राज्यसभा की बात करेंगे तो राज्यसभा में ऐसे सदस्यों की जो संख्या है वह बारह है, है ना। तो ट्वेल्व जो मेंबर्स हैं वह फोर एरियाज से प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। क्लियर? तो देखो यहाँ पर एस सी एस टी के लिए तो सीट रिजर्व है, लेकिन एंग्लो इंडियंस के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। सेकंड अगर हम बात करें only people belonging to S C can vote for the schedule caste candidate. ये जो चला था ना मार्ले मिंटो एंड मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड, जो आपने अधिनियम पढ़े हैं इसके पहले एक्ट जो आपने पढ़ रखे हैं रिफॉर्म्स, उसमें हम देखते हैं कि इस तरह का जो सिस्टम था कि केवल उसी, क्या केवल उस क्षेत्र में मान लीजिए किसी एस सी एस टी की सीट आ गई, अब क्या वोट भी केवल एस सी एस टी वाले देंगे? वोट तो सभी लोग देंगे ना। सीट आई थी क्योंकि कंपैरेटिवली वो कम्युनिटी वहां पर ज्यादा थी। लेकिन अगर हम ये कहें कि मुस्लिम अगर कोई खड़ा हुआ है तो केवल मुस्लिम ही वोट देंगे, ये तो आपने पृथक निर्वाचन पद्धति जो आप पहले पढ़ते थे ब्रिटिशर्स के समय में वो हो गई, तो यहाँ पर ये गलत है। ठीक है, so only people belonging to S C can vote for the S C candidate, no. In many sta-, state, seat in rural and urban local body are now reserved for OBC as well. अगर हम rural and urban local bodies की बात करें, क्या, क्या जो यहाँ पर जो ओबीसी है, आ, उसकी सीट रखी जा सकती है? हाँ, सो डेफिनेटली। सो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना था, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वह इसका कारण होगा। ठीक है, क्लियर है इतना? Next, consider the following statement regarding nomination of candidate for election. हर एक आपके इलेक्शन, इलेक्शन जो प्रोसेस है उससे एक एक क्वेश्चन है, उससे हम समझ रहे हैं। ठीक है, the person wishing to contest an election has to provide security money which shall never be forfeited. कहते हैं जमानत जब्त हो जाएगी, जैसे कोई बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहा हो तो हम कहते हैं कि जमानत जब्त हो जाएगी, है ना, मतलब उसको एक तरह से टोंट मारना टाइप। तो ये जो जमानत जब्त होना है ये इसी परिप्रेक्ष्य में कहा जाता है कि मान लो अगर कोई व्यक्ति, ये बेसिकली जानते हो किया क्यों जाता है, एक सिक्योरिटी मनी का जो एक कॉन्सेप्ट है ये इसलिए रखा जाता है ताकि ऐसा नहीं है कि कोई भी मुंह उठा के गया और वो चुनाव में खड़ा हो गया कि अब मैं जो है वह यहाँ से चुनाव लड़ूंगा, एमपी एमएलए बनूंगा। तो वो जो सीरियसनेस है वह बनी रहे, है ना, वो जो सीरियसनेस है वह बनी रहे, इसके लिए ये जो काम है वह किया जाता है कि सिक्योरिटी मनी जो है वह आपसे रखवाई जाती है। लेकिन ये फोरफिटेड नहीं होती, हम कहते हैं ये नेवर बी फोरफिटेड, ये कभी भी जब्त नहीं किया जाएगा, ये रॉन्ग हो गया। ये जब्त हो जाता है अगर आपको टोटल जो, if a candidate get less than one six of total number of valid vote, है ना। अगर हम देखेंगे candidate one six number of valid vote, वैध मतों, कुल पड़े वैध मतों की अगर उसको एक, अ, बटा छः जो है वह नहीं मिला है, तब जाके उसकी जो जमानत है वह जब्त हो जाएगी। अब ऐसा नहीं कि किसी को केवल उसके घर वालों ने ही, केवल, अ, फैमिली मेम्बर्स ने ही वोट किया तो सिक्योरिटी मनी उसने अगर जब्त जमा, जमा की है तो उसकी जब्त हो जाएगी, वो वापस नहीं मिलती। Constitution provide for the education qualification of the candidate wishing to contest an election. ये अगर किया जाता तब हम कैसे कह सकते थे कि हम, हमने अपने देश में चुनाव में सभी को पार्टिसिपेट करने के लिए, और वो भी ऐसा देश जिसकी लिटरेसी जब हम शायद 12 या 13% के आसपास थी जब हमारा देश आज़ाद हुआ था। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर हमने शैक्षणिक योग्यता, तो जाने कितने आज जो आपके सामने एमपी एमएलएज बने हुए हैं वो कितने हट जाएँगे अगर हम एजुकेशन की जो क्वालिफिकेशन है इसकी अनिवार्यता कर दें। तो बेसिकली इसको लोकतंत्र के खिलाफ माना जाता है, ठीक है। हो सकता है एक ऐसा व्यक्ति जो कि कम पढ़ा लिखा हो, इसकी एजुकेशन वैसी ना रही हो, पर वो चीज़ों को समझता हो, राजनीति को समझता हो, पढ़ा लिखा ना हो पर राजनेता हो, होते हैं ना कुछ ऐसे लोग। तो क्वालिफाई ये अगर हम कहें कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा प्रोवाइड किया गया, ये बहुत गलत है। हाँ, हालाँकि कहा जाता है अगर हम इलेक्शन रिफॉर्म की बात करें, पॉलिटिक्स रिफॉर्म की बात करें, उसमें कहा जाता है ये कि आप जो है वह एजुकेशन को एक पैरामीटर बना लो। लेकिन यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि दोनों ही जो स्टेटमेंट है वह क्या है आपके नन ऑफ द अबव, दोनों ही स्टेटमेंट इसमें रॉन्ग है। Clear? Next statement, In a democratic election, the list of those who are eligible to vote is prepared much before the election and given to everyone, which is called the voter list. तो वोटर लिस्ट क्या है? डेमोक्रेटिक इलेक्शंस के लिए एक लिस्ट जो है वह प्रिपेयर की जाती है कि कौन से पर्सन जो है वह एलिजिबल होंगे वोट करने के लिए। सो, इसके बारे में फोर स्टेटमेंट है। फर्स्ट आपसे कहता है कि people will an unsound mind do not do not have the right to vote. अच्छा, एक बात आप याद रखना कि हमारे देश में बहुत रेयर एंड रेयर कंडीशन में ही ये जो प्रोविजन है वह किया जाता है, बहुत रेयर सिचुएशन है ये। जनरली ऐसा किया नहीं गया कि कोई अनसाउंड माइंड का हो तो उसे वोट देने से रोक दिया जाए। So people with an unsound mind do not have the right to vote किया जा सकता है, बट इतनी रेयर सिचुएशंस है कि हम जनरली इस स्टेटमेंट को सही नहीं मान सकते। Second statement, name of those who move out of a place are deleted. मान लीजिए कोई व्यक्ति आप पढ़ने के लिए दिल्ली आ गए, एक लंबे समय तक यही है, आपका नाम हो सकता है अगले पाँच वर्ष में आप नहीं गए, वहां की वोटर लिस्ट से हट जाए, है ना। सो ये बात सही है। A complete revision of the voter list take place every year. हर साल, हर साल वोटर लिस्ट अपडेट करके क्या करना है हमें, कुछ नहीं करना है। सो कंप्लीट ईयर अगर हम रिवाइज करें तो ये फाइव ईयर में होगा, ना कि वन ईयर में। Election photo identity card is not compulsory for voting. आप अभी आपके पास जो वोटर आईडी है, वोटर आईडी कहा जाता है उसको, उसको इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड नहीं कहा जाता, ठीक है। तो ये देखो, ये अलग से एक ऐसा वोट, अ, अ, कार्ड बनने लगा जिसमें कि ये पता चल सके कि वो जो आपका फोटो वोटर आईडी पर है वो व्यक्ति आप ही है, इसके लिए फोटो आइडेंटिटी कार्ड अलग से। लेकिन ये चला ज़रूर था इलेक्शन रिफॉर्म के लिए या फर्जी वोटिंग को रोकने के लिए, बोगस वोटिंग को रोकने के लिए, बट ये नॉट कंपलसरी फॉर वोटिंग, ये बात सही है, अनिवार्य इसको नहीं किया। हालांकि कहा जाता है कि इसको अनिवार्य कर दो, इससे फर्जी वोटिंग जो है वह रुकेगी। अब आपको पूछा क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। करेक्ट कौन सा है? फर्स्ट तो रॉन्ग हो गया, ठीक है, फर्स्ट रॉन्ग हो गया, सेकंड और जो आपका फोर है ये सही है। So answer option number B. Clear है? चलिए अब आते हैं, कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं, फिर उसके बाद चलेंगे कि आखिर ऐसा क्या है जो कि हमारे देश में elections को डेमोक्रेटिक बनाता है, ठीक है, उसके पॉइंट्स हम देख लेंगे। तो इलेक्टोरल क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ जो आपको याद करना है डेफिनेशंस, जैसे कि इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज है ना, ये फर्स्ट था, फर्स्ट था हमारे सिस्टम का सबसे पहला हिस्सा यही था कि हम देश को चुनाव के उद्देश्य से कुछ भागों में बांट रहे थे। So our country is divided into different area to conduct election and this is called, so divided into different area to conduct election, है ना, तो इसे ही हमने क्या कहा, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज कहा। For Lok Sabha the country is divided 543, ठीक है, समझ चुके हम इस बात को। रिप्रेजेंटेटिव इलेक्टेड फ्रॉम Each constituencies are called member of parliament, ठीक है, ये बात सही है। Member of M, M P M L A चुनते हैं, ठीक है। और टाउन या विलेजेस को हम और भी ज़्यादा बांटने के लिए हम उसे वार्ड में डिवाइड करते हैं। जैसे आप देखते हैं वार्ड नंबर ए, बी या फिर वन, टू, थ्री, इनका जो प्रतिनिधि है। तो इस तरह की बातें आपने अपने आसपास सुनी होंगी, मतलब वार्ड में डिवाइड कर देना। तो जो वार्ड है वो भी एक तरीके से निर्वाचन क्षेत्र ही तो हुए, भले छोटे स्तर पर है। सेकंड हम देखेंगे रिजर्व इसी का हिस्सा हो गया है ना, रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज या आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र इसी का हिस्सा हो गया। आरक्षित शब्द से क्या मतलब है कि हमने क्या किया, देश को कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया था, हमने दो इसमें या तीन जो है वह रिजर्व कर दिए फॉर एस सी एस टी या फिर ऐसे लोगों के लिए जिनकी आवाज़ को दबाया जा सकता था। So for backward, for womens, for S C S T, इनके लिए रिजर्व कर देना। नेक्स्ट वोटर लिस्ट हमने देखा, a list of those who are eligible to vote. देखो अब बस इतना याद करना है, who are eligible to vote, इनकी जो प्रॉपर एक लिस्ट तैयार की वह वोटर लिस्ट है। फाइव ईयर में इसको पूरा अपडेशन किया जाता है और जो लोग वहां से चले गए हैं नहीं उन सभी का नाम उससे डिलीट कर दिया जाता है। तो ऐसे सिटीजन्स जो कि एटीन ईयर, अ, प्लस हो चुके हैं वो वोट देने की योग्यता रखते हैं। Irrespective of their religion, caste or gender, everyone is allowed to give their vote, है ना। अगर हम धर्म और बाकी जो और भी आप बैरियर लगा सकते हैं वो कुछ नहीं इस पे अप्लाई होंगे, तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों के ऊपर जो है वह वोट देने का अधिकार होगा, मतलब सभी वर्गों को, एवरीवन के पास यह राइट होगा। Nomination of candidate, any citizen who want to work, uh, uh, who want to be a candidate need to have a minimum age of 25 year. अब देखो यहाँ पर आपको वोटर बनने के लिए 18 ईयर की बात की गई और जब हमने कैंडिडेट की बात की, जब हमने कैंडिडेट की बात की तो ये एज हमने 25 ईयर देखी, ठीक है। और यहाँ से यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन यूपीएससी ने कुछ ऐसा पूछा था कि वो व्यक्ति जो कि कैंडिडेट है, जो कि, अ, जो मतदाता है, वह मंत्री बनने की योग्यता रखता है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा था। जो मतदाता है, जो वोटर है, वह मंत्री बनने की योग्यता रखता है, ठीक है। तो बेसिकली कुछ लोगों ने उसको सीधा एज से जोड़ लिया था। कई बार सेपरेटली भी इसको पूछा गया कि एटलीस्ट कैंडिडेट बनने के लिए मिनिमम एज आपको कितनी चाहिए, ठीक है। इसके लिए आप देखेंगे कि राज्यसभा, लोकसभा और जो राज्यों की विधान परिषद है, विधानसभा है, इसके लिए आयु जो है वह अलग-अलग होगी, ठीक है। 25 ईयर फॉर लोकसभा, 30 फॉर राज्यसभा। तो ये मिनिमम एज रिक्वायर्ड कितनी है, 25 ईयर है मिनिमम एज कैंडिडेट के लिए, और वोटर के लिए मिनिमम एज रिक्वायर्ड इज 18, है ना, 18 होगी। चलिए Uh, if anyone has a criminal background then there are restrictions but is applicable is very extreme cases and those who get a party nomination are called party ticket. आप देखेंगे कि राजनीति का और जो अपराधीकरण है और जो क्राइम है और जो पॉलिटिक और जो पॉलिटिशियंस हैं, है ना, ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम अभी आपको दिखती है। आप जब पेपर फोर में पढ़ते हैं या फिर सेकंड एआरसी द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग, उसकी रिपोर्ट पढ़ लेना, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ी मैं आपको बता दूं, ये कुछ ऐसे एक्स्ट्रा रिसोर्सेज होते हैं जो आपकी बहुत हेल्प करेंगे, पॉलिटी गवर्नेंस में हेल्प करेंगे, एथिक्स में हेल्प करेंगे, ऐसे राइटिंग में हेल्प करेंगे। क्या पढ़ना है आपको? सेकंड एआरसी द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट, शासन में नैतिकता से संबंधित है वह, ठीक है, एथिक्स इन गवर्नेंस इससे संबंधित है और उसमें बहुत सारे पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं, जिसमें कि एक पॉइंट उसमें ये बताया गया है कि सुधार कैसे हो सकता है हमारी राजनीति में, तो जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें ही फॉर्म ना भरने दिया जाए अगर उनका क्रिमिनल बैकग्राउंड है। अगर हम देखें तो बहुत सारे ऐसे आज भी लगभग फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा ऐसे पॉलिटिशियंस हैं, मंत्री मिनिस्टर्स हैं, ठीक-ठाक ओहदे पे हैं, जिनके खिलाफ इतने ज़्यादा केसेस हैं, मतलब और इसमें से संगीन अपराध की अगर हम बात करें, बहुत ही ज़्यादा गंभीर केसेस, तो लगभग मुझे लगता है फोर्टी परसेंट के आसपास लोग ऐसे होंगे जिनके ऊपर हो सकता है मर्डर के चार्जेस भी हों, लेकिन आज भी वह मंत्री पद पर बैठे हुए हैं। तो यही हमारे देश का सिस्टम है और इस सिस्टम से अगर निपटना है तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है, रिफॉर्म के लिए बहुत ज़रूरी है कि पार्टी जब अपने कैंडिडेट को चुने उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देख ले। आप देखोगे जिनका क्रिमिनल बैकग्राउंड है उनके बड़े सितारे बुलंद रहते हैं कि अब वो राजनीति में जाएंगे, है ना। चलिए, According to the direction of Supreme Court, every candidate, uh, uh, now has to mark a legal declaration detail. Supreme Court कहता है कि कुछ declarations आपको देनी होगी, कुछ घोषणाएं आपको करनी होगी। Any serious case pending against the candidate, अगर कोई एक सीरियस केस पेंडिंग है, यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि अगर किसी व्यक्ति को पाँच वर्ष का कारावास हुआ है, फाइव ईयर का पूछा था कि फाइव ईयर का इम्प्रिजनमेंट अगर उसको हुआ है तो वो फिर एलिजिबल नहीं है कैंडिडेट बनने के लिए। वो स्टेटमेंट गलत था। क्यों? क्योंकि अगर टू इयर्स से ज़्यादा इम्प्रिजमेंट आपको अगर हुआ है, दो साल से ज़्यादा की सज़ा अगर आपको हुई है, तब भी आप एक तरह से फाउल माने जाएंगे, आप एलिजिबल नहीं होंगे। तो यहाँ से भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, याद रखना ये बात आपको, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। इसके अलावा उनकी एसेट्स लाइबिलिटीज़ क्या है, फैमिली क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ये सुप्रीम कोर्ट कहता है, ना कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा। जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था उसमें कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ था। इलेक्शन कैंपेन की हमने बात कर ली कि कैंडिडेट्स जो है वह क्या करते हैं, किस तरीके से अभियान चलाएंगे, इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे लोगों को लुभाने के लिए, इस तरह के अपने एजेंडे प्रस्तुत करते हैं कि हम आएंगे तो ऐसे करेंगे, ठीक है। चलिए next question, nowadays electronic voting machine EVM are used to record vote. मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताती हूँ जो आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है, ठीक है। जैसे कि आपने नोटा सुना होगा, जैसे कि आपने वीवीपैट सुना होगा, ईवीएम तो आपको पूरा पढ़ना ही है, ठीक है, EVM, ballot box, NOTA, VVPAT, ये सब ऐसे हैं जो कि आपको न्यू पॉइंट्स तैयार करने हैं, न्यू, अ, जो करंट अफेयर के पॉइंट्स हैं ये तैयार करने हैं। तो जब आप देखते हो कि इलेक्शन से रिलेटेड, और हाँ एक और, जैसे कि अगर हम, अ, वोटर्स डे की बात करें तो ये जो रिसेंटली वोटर डे मनाया गया, मान लीजिए इस साल का जो वोटर डे है इसकी थीम क्या रही और बाकी सारी चीज़ें तैयार करें, तो ये कुछ ऐसा होता है। देखो चुनाव एक बहुत बड़ा लोकतंत्र का इसको त्यौहार कहा जाता है, इलेक्शन को लोकतंत्र का त्यौहार कहा जाता है कि ये democracy में क्या है, फेस्टिवल है, सबसे बड़ा त्यौहार कहा जाता है जनरल elections को। तो आप देखोगे कि सारे काम जो है वे ठप हो जाते हैं because of election. तो अगर इलेक्शन से ठीक से नहीं होंगे तो इलेक्शन रिफॉर्म बहुत बड़ा मुद्दा है, ये चैप्टर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। EVM has been used in general and state assembly election in India since 2004. The machines show the name of the candidate and name of the party and party symbol. Candidate का नेम होता है, पार्टी का नेम होता है, या फिर सिंबल होता है, या फिर पार्टी का नेम होता है। देखा है आपने ईवीएम को? आप बताइए इसको कमेंट करके ईवीएम के बारे में बताइएगा कि ईवीएम से चुनाव सबसे पहले कहाँ हुए। Then last है, लास्ट है इसमें polling and counting of vote, है ना, कैंपेन हो गया, सब कुछ हो गया, वोटिंग हो गया, ईवीएम की बात कर ली। The day when voter cast their vote is called election day, है ना। तो जब वोटर्स जो है वह अपना वोट देने जाते हैं उसको इलेक्शन डे कहेंगे, चुनाव वाला दिन कहेंगे। Voters having their name in the voter list and go nearby, जो भी पोलिंग बूथ बना है, और ये जो पोलिंग बूथ है ये वैसे हम ये ऐसा नहीं होगा कि साल भर पोलिंग बूथ ही रहेंगे, स्कूल कॉलेजेस में आप वोट देने जाते होंगे, ठीक है। So earlier ballot paper system was use, पहले आपको ये भी पढ़ना है बैलेट पेपर सिस्टम क्या होता है, ये सब एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड्स, ये आपको पढ़नी ही होंगे, है ना। Ballot paper system was used where on a sheet of paper of the name of candidate and their party was listed. अब देखो यहाँ पर क्या क्या है, sheet of a paper, ballot point की बात अगर हम करें तो इसमें शीट ऑफ अ पेपर जिसमें कि कैंडिडेट का name and party was listed होता है। Now EVM are used to record vote and this machine show name of candidate and party symbol. तो name of candidate and party symbol यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, name of parties, no name of parties नहीं, पार्टी का जो सिंबल है वह होगा। एंड लास्ट है what make election in India democratic. आखिर ऐसा क्या है जो कि भारत के जो elections हैं उसको डेमोक्रेटिक बनाता है, उसको लोकतांत्रिक बनाता है। रीडिंग आपको कम से कम चार से पाँच बार करनी है ठीक तरीके से, जब तब चीज़ें याद होंगी, ठीक है। कनेक्ट करना है आपको करंट अफेयर से, मेंस में जो क्वेश्चंस आए हैं उसको लिखने की कोशिश करनी है। तो देखो सबसे पहली बात तो है कि हमारे पास स्वतंत्र चुनाव आयोग है, स्वतंत्र चुनाव आयोग है, इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन है, ठीक है। और साथ ही हम देखेंगे कि जो इलेक्शन कमीशन है इसे बहुत सारे जो राइट्स हैं वह दिए गए हैं।
क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन के पहले इलेक्शन कमीशन, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन का मेन काम क्या होगा कि जो हमारे इलेक्शन है उनको कराने का काम संविधान में लिखा हुआ है, तो जो भी इसके संविधान से संबंधित जुड़े हुए पॉइंट्स हैं वो आप एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ कि अगर हम इलेक्शन कमीशन ऑफ India की बात करें आर्टिकल थ्री टू फोर से लेकर थ्री टू नाइन तक, आर्टिकल थ्री तीन सौ चौबीस से लेके थ्री ट्वेंटी फोर से लेके थ्री ट्वेंटी नाइन तक, थ्री ट्वेंटी फोर से लेके थ्री ट्वेंटी नाइन तक इसके फंक्शंस, टेन्योर, एलिजिबिलिटी और ये सारी जो चीज़ें हैं वह अवेलेबल हैं। अगर हम इलेक्शन कमीशन ऑफ India की बात करें तो ये ऑटोनोमस एंड कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ऑटोनोमस का मतलब क्या होता है? ऑटोनोमस का मतलब हुआ, ऑटोनोमस का मतलब हुआ कि स्वायत्त है, मतलब अपने निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, ठीक है, स्वायत्तता प्राप्त है और प्लस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कॉन्स्टिट्यूशनल क्यों कहा? इस बार भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कौन-कौन सी हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन है इसका मतलब संविधान में इसका वर्णन है, इसलिए इसको संवैधानिक संस्था कहा जाता है। तो ये स्वतंत्र, स्वायत्त, स्वायत्त और एक संवैधानिक संस्था है जिसका वर्णन आर्टिकल 324 से लेके 329 तक किया गया है, फंक्शन, टेन्योर, एलिजिबिलिटी और बाकी सारी चीज़ों की। 1988, 1988 से ये जो बॉडी है वह मल्टी मेंबर बॉडी बनी, एक से ज़्यादा जो मेंबर्स है मल्टी मेंबर बॉडी बनी 1988 के बाद, ठीक है। आप अभी देखेंगे तो वन प्लस टू आपको मेंबर्स दिखते हैं, मतलब एक जो है वह चीफ इलेक्शन होंगे हमारे मुख्य निर्वाचन मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो होंगे, ठीक है, राजीव कुमार। देख लीजिएगा किसी और का नाम अगर अभी चल रहा हो तो, तो आप देख लीजिएगा, देख लेंगे आप इसमें कि बाकी अन्य दो आयुक्त हैं, कमिश्नर्स हैं, वह कौन-कौन से होंगे। और अगर हम इनके अपॉइंटमेंट की बात करें कि जो भी यहाँ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे उनकी नियुक्ति कौन करेगा, तो ये प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटेड होंगे, ठीक है। तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, प्रेसिडेंट के द्वारा इनको अपॉइंटेड किया जाएगा। ये जो मेंबर्स हैं, ये जो मेंबर हैं प्रेसिडेंट के द्वारा इनको अपॉइंट किया जाएगा और इनका टेन्योर सिक्स ईयर एंड या तो सिक्स ईयर और सिक्सटी फाइव ईयर, जो भी पहले हो जाए, सिक्स ईयर और सिक्सटी फाइव ईयर, इनका टेन्योर का क्या होगा, सिक्स ईयर और सिक्सटी फाइव ईयर, इन दोनों में से जो भी पहले हो जाए। क्लियर है? क्वेश्चन देखो जरा।
In India election are conducted by an independent and very powerful election commission. Consider the following statement about election commission. It enjoy the same kind of independent that judiciary enjoy. क्या सेम उसी तरह की जो, जो स्वतंत्रताएं हैं वह मिली हुई है जैसे कि न्यायपालिका को? बिल्कुल सही। The chief election commissioner is answerable to the government. क्या वह आंसरेबल होंगे, उत्तरदायी होंगे? हालांकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उनकी नियुक्ति करेंगे प्रेसिडेंट, है ना, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि ये आंसरेबल नहीं होंगे। When on election duty government officers work under to control the election commission not the government. आप देखेंगे कि चुनावी ड्यूटी के दौरान लोग बड़े सख्त और बहुत मुस्तैदी के साथ जो काम है वह करते हैं, ज़्यादा छुट्टी मारने का वो एक नहीं लेते, वरना उन्हें लगता है कि अब नौकरी पे बनाएगी। तो चुनाव की जो ड्यूटीज़ है वह बहुत ज़्यादा सीरियस के, के होकर की जाती है। उसके पीछे एक रीज़न ये होता है कि अब हम देखेंगे कि वो जो ऑफिसर्स हैं वो सरकार के वैसे अधीन रह के जैसे विभाग के थे, अब वो उसके नहीं है, अभी उस पर इलेक्शन कमीशन का एक तरीके से पावर है। तो जब वह इलेक्शन ड्यूटी में होंगे तो वह इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत काम कर रहे होंगे और उनके सस्पेंड होने के चांसेस, उनके हटने के चांसेस, उनको बर्खास्त करने के चांसेस अगर उन्होंने ड्यूटी में लापरवाही की तो बहुत ज़्यादा होते हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो बहुत सख्त रहता है इस चीज़ के लिए। सो ये बात भी इसमें बिल्कुल सही है, ठीक है। सो इसमें क्या पूछा है आपसे? करेक्ट स्टेटमेंट, यहाँ भी चेक कर लो कि क्या पूछा था, करेक्ट ही पूछा था। सो इसमें वन एंड थ्री है ना, वन एंड थ्री जो है ये इसमें सही होगा। Next question, regarding the power of election commission, three statement है। फर्स्ट आपसे कहता है election commission implement the code of conduct and order judiciary to punish the candidate of party if they violated it. Election commission के पास यह पावर होती है कि अगर वह उल्लंघन करे तो पार्टी को दंडित करने के लिए न्यायपालिका को आदेश दे दे। आप देखिए इलेक्शन कमीशन ही इतना पावरफुल होता है कि वह चाहे तो जो चुनाव है उसको अवैध घोषित कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रूरी वो जाके जुडिशरी को नहीं कहेगा कि भाई आप इसको हटा दो, वो खुद भी हटाने की जो पावर है वह रखता है, इसके पास सफिशिएंट पावर है, ठीक है। इलेक्शन कमीशन, अगर आपने टीटी सेशन का नाम सुना होगा, कहते हैं कि किसी भी पद पर कौन व्यक्ति बैठा है इससे उस पर्टिकुलर जो पद है उसका नाम बढ़ता है। जैसे कि टीटी सेशन ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था जब वह चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे कि मैं नाश्त, उनसे पूछा आप नाश्ते में क्या करते हैं, उन्होंने कहा कि मैं ब्रेकफास्ट में एक पॉलिटिकल लीडर को खाता हूँ। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो एक तरीके से उसको बर्खास्त करना, पार्टी को बर्खास्त करना बहुत सख्ती से, अगर political parties ठीक से काम नहीं करती थी, टीटी सेशन के बारे में पढ़िएगा, है ना, टीटी सेशन के बारे में पढ़िएगा आप सभी। तो देखो उस वक्त पहली बार ऐसा हुआ था कि देश को ये पता चला और पॉलिटिकल लीडर को ये पता चला कि अच्छा इलेक्शन कमिश्नर, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनके पास इतनी सारी पावर्स हैं। पहली बार ऐसा कोई व्यक्ति आया था, उस पद पर बैठा था। तो कोई पर्सनैलिटी क्या है किसी व्यक्ति की और फिर वो किस पद पर है, जब हम इन दोनों चीज़ों को मैच करेंगे ना, कभी-कभी आप देखोगे कि कोई उस पोजीशन पर है कि आपको देख के लगता है कि अरे ये क्या ही करेंगे, और अगर कोई ऐसा व्यक्ति आपको लगे कि अरे भाई ये तो बहुत ज़्यादा सक्षम है, वो उस पोजीशन पे जाएगा तो क्या करेगा, तो वो अपने अधिकारों का सही इस्तेमाल करेगा। टीटी सेशन ने बहुत निर्भीक होकर काम किया था। On election duty government officer work under the control, अच्छा अच्छा फर्स्ट तो हो गया। During the election period the EC can order the government to follow certain guidelines, है ना। क्या इलेक्शन कमीशन जो है वह कह सकता है सरकार को कि आप इन नियमों का पालन करें? बिल्कुल कह सकता है। On election duty government officer work under the control of EC, not the government. Definitely पहले भी बता चुके हम, है ना। इनकरेक्ट आपको इसमें पूछा, सो ऑप्शन नंबर क्लियर। चलिए अब देखो सेकंड है, इसमें हमने देखा कि इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन है हमारे पास, स्वतंत्र चुनाव आयोग है। दूसरा है इसमें पॉपुलर पार्टिसिपेशन, लोगों की भागीदारी ज़्यादा होगी, एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्शन आउटकम्स, जो भी परिणाम निकल कर आते हैं, निर्णय निकल कर आते हैं, नतीजे निकल कर आते हैं, उसको सभी लोग स्वीकार करते हैं। इवन हारी हुई पार्टी भी ये सोच लेती है कि चलो कोई बात नहीं, जनता का आदेश था, वह हमें नहीं चुनना चाहती थी तो उसने नहीं चुना, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि किसी भी एक देश में डेमोक्रेटिक इलेक्शंस को लागू करती हैं। क्लियर है? अब देखो लास्ट हम देखेंगे challenges to free and fair elections. Challenges क्या होंगे फ्री एंड फेयर इलेक्शंस को लेके? Overall in India elections are effective, free and fair. Few candidate might win purely to on basis of money and power. हम देखेंगे कि मनी एंड पावर से अगर कोई जीत रहा है, धन बल से, बाहुबल से कोई अगर जीत रहा है चुनाव, आप सभी को पता है कि वह जो है वह आपराधिक प्रवृत्ति का है, क्रिमिनल है, फिर भी वह जीत रहा है अगर, तो यहाँ पर क्या है, क्या फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ? ये बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा चैलेंज है। सेकंड एआरसी की रिपोर्ट आप पढ़ोगे, उसमें कई तरह के रिस्ट्रिक्शंस, कई तरह की जो पाबंदियां हैं वह बताई गई हैं political parties पर, कैंडिडेट्स पर, और इनके सुझाव दिए गए हैं कि कैसे इस चीज़ को, मनी एंड पावर को इलेक्शन में चलने से रोका जाए। Candidate with lot, uh, lots of money may not have a guarantee to secure victory. ठीक है, आगे हम देखेंगे कि हालांकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास पैसा तो था लेकिन वह चुनाव नहीं जीत पाए, है ना, वह चुनाव नहीं जीत पाए। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि ये बताती है कि हमारे देश में चुनाव जो है वह अभी भी फ्री एंड फेयर हो रहे हैं। In some part of the country candidate with criminal connections try to push other desirable candidate out of the electoral list to secure a ticket. हम देखेंगे कुछ क्रिमिनल कनेक्शंस जिनके होते हैं एक तरीके से उनको आगे किया जाता है, उनको जो पार्टी है वह टिकट दे देती है कि ठीक है आप जो है वह लड़ी, क्योंकि उसके पास पावर भी था। दूसरों को डरा धमका कर आप देखेंगे कि ज़्यादातर लोग जो है जिन्होंने, जो कैंडिडेट जिन्होंने नॉमिनेशन फॉर्म भरा हुआ था लड़ने के लिए, वो अपना फॉर्म वापस ले लेते हैं। किसी ने डरा धमका दिया कि भाई आज जो है वह फॉर्म वापस ले लेना, अपना नाम हटवा देना, क्योंकि वोट बटेंगे ना इससे कि अगर उसको कुछ सौ या हज़ार वोट भी मिल गए तब भी वोट तो बट ही गए। और जब एक एक या दो दो अगर आपके वोट से ये हो रहा है तब ऐसे में दूसरे को हटा देना बहुत अच्छा तरीका है। Tickets are being disturb to the relatives and family friends, ये आपने बहुत देखा होगा, है ना। राजा का बेटा राजा बनेगा वाली कंडीशन हो गई। ज़्यादातर आपने जो टिकट बांटे वह अपने किसको बांटे, फैमिली फ्रेंड्स को बांटे, इन सबको बांटे। तो ये एक इसमें बड़ी प्रॉब्लम है। आओ नेक्स्ट देखते हैं। What are the challenges to free and fair election in India? Money power, candidate with criminal connection, use influence in some family of parties और parties, election offer little choice to ordinary citizens. Money power ठीक है, कैंडिडेट क्रिमिनल कनेक्शन समझ चुके, इन्फ्लुएंस एक तरीके से आप देखिए परिवारवाद अगर राजनीति में चल रहा है ये भी एक चैलेंज है कि नहीं है। और अगर हम elections की बात करें कि आपको वास्तव में जो चॉइस दी जाती है वो छोटी चॉइस होती है, वो बहुत, वो अच्छी चॉइस नहीं हो सकती। तो यहाँ पर इसमें ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा। ये सभी जो हैं इसके लिए चैलेंजेस हैं। Second, consider the following statement regarding people's participation in elections. लोगों की भागीदारी। In last 50 year the turnout has either remained stable, actually gone up in India. In India, the poor, literate, illiterate and unprivileged people vote in larger proportion as compared to the rich and privileged sections. कुछ रिपोर्ट्स आती हैं जो कि ये बताती हैं कि India में जो एजुकेटेड और इस तरह के प्रिविलेज लोग हैं या फिर जो रिच लोग हैं वो वोट देने नहीं जाते, जबकि अमेरिका या वेस्टर्न कंट्रीज़ में ठीक इसका उल्टा होता है कि वहाँ गरीब लोग वोट देने नहीं जाते। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि India में ऐसा है, लेकिन अगर हम पचास वर्षों की बात करें कि ये स्थिर रहा और वास्तव में बढ़ा है, ये बात सही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे पूछा इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो नन ऑफ द अबव, क्योंकि दोनों ही जो है वह सही है। Last question, Consider the following statement regarding election. Candidate and party with a lot of money and sure of their victory. बहुत पैसे वाले जो उम्मीदवार हैं वह अपनी जीत सुनिश्चित है क्या उनकी? In some part of the country, candidate with criminal connection have been able to push other out of the electoral race and secure a ticket from major parties. इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप बताएंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे, अच्छा हमने पढ़ा क्या है आज, आपको रीडिंग अच्छे से करनी है और इसका जो मैंने करंट अफेयर प्लस बताया है वो आपको पढ़ना है। एक और काम मैं आपको बताऊंगी कि आपको मेंस के जो क्वेश्चन है, देखो मैंने इसमें शामिल नहीं किए, मेंस के क्वेश्चन आपको देख लेना है कि चुनाव से अब तक किस किस तरीके के जो क्वेश्चन है वह आ चुके हैं। चुनाव सुधार को लेकर ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं या फिर चुनाव सुधार को लेकर अगर मान लीजिए कोई एक निर्णय, कोई एक वर्डिक्ट, कोई एक डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ने दिया तो वहाँ से सीधा क्वेश्चन आ गया कि सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन से कैसे जो रिफॉर्म है वह होगा। तो ये हमारे इलेक्टोरल पॉलिटिकल का पूरा पार्ट था जिसमें कि हमने बात की why do we need elections, है ना, क्योंकि हमें ऐसा व्यक्ति चुनना है जो आके आके सरकार बनाए, निर्णय ले। What make an election democratic, तो रेगुलर elections होने चाहिए, ये डेमोक्रेटिक बनाता है। आपके पास चॉइस होनी चाहिए, सभी को वोट राइट होना चाहिए, राइट टू वोट। और पॉलिटिकल कंपटीशन की बात की, अब आवर सिस्टम की बात की, ठीक है, what make election in India democratic और कुछ चैलेंजेस की हमने बात की। So need necessarily an election democratic क्यों होगा, ठीक है, क्यों हमें इलेक्शन की ज़रूरत है। बाकी आपको चीज़ें पीडीएफ में दी हुई हैं, आपको ये याद करना है बच्चों, पढ़ना है इसको ठीक से। व्हाट इज़ आवर सिस्टम, तो सिस्टम क्या है, इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई जाएंगी, फिर रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई जाएंगी, फिर वोटर लिस्ट तैयार की जाएगी, फिर कैंडिडेट्स का नॉमिनेशन होगा, फिर इलेक्शन कैंपेन होगा और फिर उसके बाद जो है वह polling and counting of votes, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस आज हमने ज़्यादा देखे। लास्ट हमने देखा what make election India democratic, तो हमारे स्वतंत्र चुनाव आयोग है, लोगों की भागीदारी ज़्यादा होती है, लोगों की भागीदारी पर आपको रिपोर्ट देख लेना है, ठीक है। और इस ये रिपोर्ट आपको ये देखना है इसमें कि जैसे कि अगर हम लास्ट लोकसभा चुनाव की बात करें तो लास्ट जो लोकसभा के चुनाव हुए थे उसमें वोटिंग परसेंटेज क्या था, और इसमें वोटिंग परसेंटेज को आपको दो भागों में पढ़ना है, फीमेल और मेल, ठीक है। और अगर फीमेल में आपको कम वोटिंग परसेंटेज है तो वह क्यों है, ये भी एक क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ India की बात की, फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात की। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, दो चैप्टर्स आपके और बचे हुए हैं। Thank you, thank you so much.